वो इस डेली की एक और इंट्रस्टिंग वीडियो में आपको वेलकम कहते हैं और आज की एपिसोड भी आपको बहुत हैरान करने वाली है क्यूंकि इसमें कुछ ऐसे मनाजिर हैं जो अगर कैमेरे की आँख ने रेकॉर्ड ना किये होते तो शायद किसी को यकीन ना आता तो इदर उदर की बातों में टाइम्स आया करने की बिजाए फौरी वीडियो का आगाज करते हैं लेकिन चंद सेकिन निकाल कर वीडियो के नीचे मौजो लाइक का बटन जरूर प्रेस करना और नए आने वाले दोस्त रेड बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर जरू हो जाता है लेकिन उसके दोस्त फिर भी उसे तनहा नहीं छोड़ते वो उसे अपने साथ वीलचेर पर बिठा कर फेस्टिवल पर लाते हैं और भीड के बीचों बीच उसे बिठा कर ढोल वालों को उसके पास ढोल बजाने और अपने दोस्त को नाचने का कहते हैं और यही विडियो भी यकीन आपकी आँखों में आंसू ले आएगी जिसमें दूद वाला सड़क के बीचो बीच ट्रैफिक सिगनल पर अपनी बाइक स्टैंड पर लगाए खड़ा है एक नजर में तो सभी को उसकी इस हरकत पर हैरानी हुई होगी लेकिन जब मामले की असलियत का पत भर दी जिसे वो बेचने के लिए जा रहा था और ये मनाजर देखकर साफ पता चलता है कि किसी की मदद करने के लिए जेब में पैसे नहीं बलके सीने के अंदर अच्छा दिल होना ज़रूदी है न्यूली वेड अमेरिकन कपल मिका वायलेस और सेरा अपना हनीमून मनानी के लिए बारबरोस गए और एक रोज जब होटेल के स्विमिंग पूल में मिका नहा रहे थे तो उनका सर धड़ से अलग देखकर उनकी बीवी सारा तो बिलकुल हैरान रह गई और जैसे जैसे उस देखने वाली एक उप्टिकल इलूजन थी जिसमें पूल का गोल शीशा लाइट के साथ 90 डिगरी का एंगल नहीं बनाता और इसी वज़ा से देखने वाली आंग को आपजेक्ट टेड़ा मेड़ा नजर आता है दोस्तों जो नालाइक स्टूडेंट सारा साल क्लास में मस्ती करते रहते हैं तो एक्जैम्स में फिर वो चीटिंग के नए नए तरीके ढूनते हैं लेकिन इन भाई साइब ने तो सभी को पीछे छोड़ दिया ये एक्जैम्स हाल में सर पर नकली विग लगा कर पहुँचे जिसके अंदर इन्होंने एक वायलेस हाइटेक डिवाइस चुपाया हुआ था जिसके अंदर सिम भी लगी हुई थी और आवाज सुनने के लिए वायलेस साउंड आटपुट को इन्होंने कनेक्ट करके कान के अंदर छुपा रखा था अब प्लैन तो इनका एक्जैमिनेशन हाल में उससे अवाद सुन सुन कर जवाब लिखने का था मगर इन्हें खबर नहीं थी कि एक्जैमिनेशन हाल के बाहर मैटल डिटेक्टिर जूद थी जिसने स्टूडिन के बालों और कानों में चुपाई हुई डिवाइस को डिटेक्ट कर लिया और हैरानी की बात यह है कि ऐसा करते हुए एक नहीं बलके दो दो लोग पकड़े गए अब जितनी देर इन लोगों ने यह प्लैन सोचने में लगाई होगी अगर य उसकी गाड़ी के पीछे लगा कर छुप जाता है जब खातून ने गाड़ी रिवर्स की तो पीछे ट्रॉली देखकर वो उसे हटाने के लिए नीचे उतरती है और जब उसका मूँ चंद सेकिंड के लिए उदर होता है तो वो शक्स आता है और कार का दर्वाजा खोल कर उ नहां से भाग जाता है शातिर चोर ने ये सब कुछ इतनी तेजी के साथ किया कि उस खातून को पार्किंग से चले जाने तक भी ये खबर ही ना हुई कि उसके साथ क्या हाथ हो चुका है और वागई अगर सीची टीवी कैमरा ये फुटेज रेकॉर्ड ना करता तो उसके गुमशुदा बैग का सीक्रेट हमेशा सीक्रेट ही रहता लेकिन काफी सारे लोग उसके करीब से ध्यान दिये बगएर गुजर जाते हैं ये लगज़री कार भी वहां से गुजर जाती है लेकिन पिर नजाने क्या सोचकर कारवाला इसे रिवर्स करता है रिक्षे के करीब आकर उस कार में से एक छोटी बच्ची निकलती है और उस लेडी को पीने के लिए पानी देती है फिर उसके बाद कार में से एक साहिब बाहर आते हैं और मैडिकल एमेजनसी को अंडिस्टेंड परते हुए फौरी तोर पर उस खातून को उठाते हैं और गाड़ी में बिठाकर हॉस्पिटल ले जाते हैं बिलाशुआ मुसीबत में फंसी हुई मखलूक की आसानी के लिए खुदा अपने बंदों को ऐसे ही रहमत के फ्रिष्टे बना कर भेजता है देशी शादियों और फंक्शन बगारा पर बुलाए गए सिंगर्स पर पैसे फैंकना एक रूटीन की बात है लेकिन इंडियन गुजरात के शहर एहमदाबाद में होने वाले इस इवेंट ने तो सभी हदे फलांग डाली यहां पर लोग हाथों से दौरत नहीं बलके बाल्टियां भर भर कर करंसी नोट सिंगर पर निचावर कर रहे थे इस इवेंट में फेमिस गुजराती फूक सिंगर उर्गुशी गाना गाने आई हुई थी और उनका गाना लोगों को इसकदर पसंद आया कि पांसो के नोट उड़ाने के साथ साथ वो बाल्टियां भर भर कर करंसी नोट उन पर निचावर करने लगे दोस्तों आजकल देसी शादियों पर अजीब औ गरीब रसमे एड होती चली जा रही हैं जिसकी वज़ा से शादी के फंक्शन्स लंबे से लंबे तरीन होते हैं और ऐसी ही एक इंडियन शादी में नाकाबल यकीन नजारा देखने को मिला कि जब शादी का फंक्शन इसकदर लंबा चला कि बिचारी दुलहन सोफे पर बैठे बैठे सोने लग पड़ी और जिसने भी सोशल मीडिया पर इस वीडियो को देखा उसने कहा कि भई ऐसी वीडियों पर हसने से कहीं बेतर है कि शादीयों में होने वाले इन फजूल रस्मों को खत्म करवाया जाए कुछ ऐसी ही रस्मों में आजकर वैडिंग फोटो शूट भी शामिल हो चुका है जिसे अलग से अलग दिखाने के लिए फोटोग्राफर्स भी कपल से अजीब और गरीब किसम के काम करवाते हैं कुछ रसा पहले इंडिया के इस कपल कर प्री वैडिंग शूट कहकर ये वीडियो बहुत ज्यादा वाइरल की गई कि जिसमें ये कपल कचरे के धेर के ऊपर शूट के लिए ना सिरफ पोज कर रहा था बलके दोनों रोमेंटिक डांस भी कर रहे थे और इनकी इस हरकत को पास से गुजरने वाले बिल्कुल ऐसे ही देख रहे थे के जैसे किसी पागल का तमाशा देखते हैं विडियो जब सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुई तो बाद में ये राज खुला कि असल में ये कोई प्री वैडिंग फोटो शूट नहीं था बलके जोदपूर सिटी में फैले हुए कचरे को साफ करवाने के लिए एक तंजिया कैमपेइन चलाई गई थी कि लोग अब इस कचरे के इसकदर आदी हो चुके हैं कि उनके लिए बिलकुल ये एक बाग की सूरत में बन चुके हैं जहां जाकर वो फोटो शूट करवाते और रोमेंटिक डांस करते हैं और दोस्तों अब पेशे खिद्मत है ये वैडिंग शूट जिसमें फोटोग्राफर ने इस मौतरमा को जूले पर बिठाकर लेक पर भेज तो दिया मगर जूला बिचारा उनका बोज बरदाश ना कर पाया और ये खातून अपने कीमती ड्रेसमेट लेक में जा गिरी और शरम से पानी पानी हो गई और लास बर नौट दे लीस्ट ये नाकाब यकीन सीजी टीवी फुटेज जिसमें दो भूकी शेडनिया खुराक की तलाश में जंगल से गाउं में घुसती हैं और गली में घूमते हुए एक आवारा बैल को निशाना बनाने के लिए आन पहुंचती हैं लेकिन बैल ने भी खौफजदा होकर भागने की बजाए उनका मुकाबला करने की ठानी कुछ देर तक तो शेडनिया उस बैल को अपने चबड़ों में लेने की कोशिश करती रही लेकिन जब उस बैल की हिम्मत देखी तो वहां से भागने ही में खैरियत समझी तो इस बात से एक चीज तो साबित होती है कि खतरे में हमेशा ताकत से ज्यादा हिम्मत की जुरुत होती है इसी एक लेसन के साथ करते हैं आज की एपिसोड क्लोज और हमें उमीद है कि हमारी आज की वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी अगर ऐसा ही है तो नीचे मौजो लाइक का बटन प्रस कीजिए और रेड बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताक ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो आप तक फ्यूचर में भी पहुंचती रहें जल्द आपसे दुबारा मुलाकात होगी देखते और सुनते रहिए वोईस डेली